NSIT, a place to imagine, invent and inspire. NSIT, Amhara, Bihta, Patna.
नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके जहन में भी ये सवाल उठ रहा होगा कि कर्नाटक में जनता दल सेकुलर और CONGRESS के गठबंधन वाली सरकार बचेगी या जाएगी, क्योंकि इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है कि सरकार संकट में है और ये केवल कर्नाटक का राजनीतिक संकट नहीं है बल्कि इसका पूरा प्रभाव देश की राजनीति पर पड़ने वाला है, क्योंकि जनता दल सेकुलर के एक दर्जन से ज़्यादा विधायकों के इस्तीफा देने की वजह से राज्य सरकार का बचना मुश्किल हो गया है। अब ये तय है कि 12 जुलाई से शुरू हो रहे विधानसभा सत्र के दौरान भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक की कुमारस्वामी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाएगी। सरकार कैसे बचेगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। और दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या कर्नाटक में गठबंधन सरकार की खस्ता हालत देश में गठबंधन सरकारों की बुरी स्थिति और उनकी समाप्ति की ओर इशारा कर रही है। हाल ही में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी और मजबूत राजनीतिक दल बनकर उभरी है और जिस तरह साल उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान से युद्ध जीतने के बाद सत्ता का केंद्र इंदिरा गांधी हो गई थी, ठीक उसी तरह मौजूदा समय में मोदी ने सत्ता का एकीकरण कर दिया है। इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। आज BJP को 50% से ज़्यादा वोट अगर देश में मिला है तो ये ऐतिहासिक है और इसका मतलब सीधा है कि इंदिरा गांधी वाला दौर लौट रहा है। इंदिरा गांधी लाल बहादुर शास्त्री के निधन के बाद सत्ता में आई थी और बहुत कम वक्त ही बीता था कि उन्हें गूंगी गुड़िया का नाम दे दिया गया था। यह वो वक्त था जब CONGRESS पार्टी बहुत कमजोर नजर आ रही थी और साल उन्नीस सौ सड़सठ में भारत में गठबंधन की राजनीति की शुरुआत भी हो चुकी थी। गठबंधन की राजनीति के तहत भारतीय क्रांति दल, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी और भारतीय जनसंघ की गठबंधन की सरकार बनी और आपको पता ही है कि भारतीय जनसंघ से ही आगे चलकर भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ। आज वही पार्टी पूरे देश पर कब्जा हासिल करने की स्थिति में आ गई है, लेकिन पाकिस्तान का विभाजन करके बांग्लादेश बनाने में कामयाबी हासिल करने के बाद एक बार फिर से इंदिरा गांधी प्रचंड बहुमत के साथ देश की केंद्रीय सत्ता पर काबिज जिस तरह से हुई थी, उसी तरह से राष्ट्रवाद के मुद्दे पर मोदी की सरकार यानी BJP मजबूती के साथ, प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता पर काबिज हुई है। अलग-अलग राज्यों में मौजूदा गठबंधन की सरकारों को भी इंदिरा गांधी की लहर ने धराशायी कर दिया था। संयुक्त विधायक दल की सरकारें उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, पंजाब, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु और केरल में गिर गई। केरल को छोड़कर हाल तक में पश्चिम बंगाल में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थिति मजबूत थी। वहीं तमिलनाडु में द्रविड़ पार्टियों का शासन कायम रहा। गठबंधन की सरकारें बनने का दूसरा चरण उन्नीस सौ नवासी में शुरू हुआ और ये वो वक्त था जब कई गठबंधन पार्टियों का उदय हुआ। इन पार्टियों ने न केवल राज्य स्तर पर सत्ता का स्वाद चखा बल्कि केंद्रीय स्तर पर भी सत्ता में भागीदारी हासिल की। उन्नीस सौ से शुरू हुआ गठबंधन का ये दौर CONGRESS के नेतृत्व वाली यूपीए बनने तक कायम रहा, जिसने साल 2004 और 2009 में केंद्रीय स्तर पर दो सफल कार्यकाल पूरे किए। यूपीए का दो सफल कार्यकाल पूरा हुआ और कहा जाता है कि दूसरा कार्यकाल केवल मनरेगा जैसी एक फ्लैगशिप योजना की वजह से सफलता मिली, लेकिन दो कार्यकाल यूपीए ने सफलतापूर्वक पूरा किया। ये गठबंधन की बड़ी सफलता थी और यह सिलसिला मोदी सरकार के साल 2014 में जीत तक कायम रहा। और अब तो हाल ही में जो चुनाव हुए हैं लोकसभा के, उन्होंने अपनी स्थिति को और मजबूत कर लिया है। मई में हुए लोकसभा चुनाव से एक साल पहले जब BJP कर्नाटक विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, तो CONGRESS ने BJP के CONGRESS मुक्त भारत के कैंपेन को समाप्त करने का फैसला लिया और इसका नतीजा ये हुआ कि CONGRESS पार्टी ने कुछ ऐसे फैसले लिए जिस पर यकीन करना मुश्किल था। मसलन पार्टी ने JDS के एचडी कुमार स्वामी को मुख्यमंत्री पद का प्रस्ताव दे दिया। चुनाव में भले ही JDS ने सैंतीस सीटें जीती और ये सीटें CONGRESS की जीती हुई सीटों की आधी थीं, लेकिन CONGRESS ने मुख्यमंत्री की कुर्सी का प्रस्ताव देकर एक नई राजनीति की शुरुआत की। यह फैसला चौंकाने वाला था क्योंकि ये वही दो पार्टियां थीं जो सालों से दक्षिण कर्नाटक में एक दूसरे की दुश्मन थीं। कर्नाटक में इस गठबंधन सरकार को बने अभी चौदह महीने ही हुए हैं और जैसी अभी स्थिति है उसे देखकर तो लगता है कि JDS CONGRESS का गठबंधन खतरे में है, JDS CONGRESS की सरकार खतरे में है। सरकार के तेरह विधायक विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे चुके हैं। इसके पीछे राज्य में BJP के ऑपरेशन कमल का महत्वपूर्ण योगदान है। जो सदस्य इस्तीफा देकर आएंगे उन्हें भविष्य में BJP के टिकट से चुनाव लड़ाया जाएगा और उन्हें चुनाव जिताने का वादा भी है। ठीक ऐसा प्रयोग 2008 में भी हुआ था जब कर्नाटक में BJP सत्ता में चुनकर आई थी। जाहिर है ऐसे में जो परिस्थितियां बन रही हैं उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि अपना देश मजबूत एकल राजनीतिक पार्टी की ओर बढ़ रहा है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि गठबंधन सरकारों का दौर खत्म होने की कगार पर है। साल 2019 का लोकसभा चुनाव और उसके नतीजों से यह पूरी तरह साफ हो जाता है कि भारत में राजनीतिक पार्टियों ने अपनी साख गंवाई है। खासतौर पर क्षेत्रीय राजनीतिक दलों ने BJP से मुकाबला करने की क्षमता भी मौजूदा समय में किसी राजनीतिक दल में नहीं है। देश में फिलहाल ऐसा कोई नेतृत्व या चेहरा नजर नहीं आ रहा है जो मोदी का विकल्प बन सके या फिर उनके नेतृत्व के समक्ष खड़ा हो सके या फिर उन्हें चुनौती दे सके। अगर बात साल 2019 के लोकसभा चुनाव की करें तो पूरे देश की जनता ने गठबंधन को पूरी तरह से नकार दिया। लोगों ने तय किया कि एक पार्टी की सरकार ही सबसे अच्छी होगी, क्योंकि गठबंधन लोगों को शासन नहीं दे पाता और आपस के स्वार्थ में ही टकराता रहता है और जनता का नुकसान होता रहता है। तो लोगों ने एक मजबूत सरकार का विकल्प दिया है। दूसरा सबसे बड़ा कारण BJP का हिंदू जाति समूहों का संगठन बनने में कामयाब होना है, क्योंकि BJP ने सभी हिंदू जातियों को एक मंच पर लाने का काम किया है, जो कि BJP के हिंदुत्व से बिल्कुल अलग है। आपको याद होगा कि उत्तर प्रदेश के चुनाव में लंबे अरसे के बाद BJP को अप्रत्याशित सफलता मिली और कहा जाता है कि वहां पर संघ ने हर जाति के लोगों का हिंदूकरण कर दिया, यानी हिंदुत्व का भाव उनके अंदर जगा दिया और उस हिंदुत्व के भाव के कारण जो गोलबंदी BJP के पक्ष में हर जाति बिरादरी के मतदाताओं की हुई, उस वजह से उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत के साथ BJP की सरकार बनी। कर्नाटक में अब पहले से कहीं ज़्यादा हिंदूकरण हुआ है और उसका असर साफ दिख रहा है। तो मुझे लगता है कि जो BJP को कामयाबी मिली है अपनी पार्टी को एक हिंदू संगठन के रूप में प्रस्तुत करने में, उसका फायदा उसे सीधा मिल रहा है। और आप भले कहें कि राष्ट्रवाद के नाम पर ही मोदी प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आए हैं, लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं कर सकते कि BJP और संघ को इस काम में काफ़ी हद तक कामयाबी मिली है कि हर जाति हर बिरादरी के लोगों को उसने के अंदर उन्होंने हिंदुत्व का भाव जगा दिया है और उस भाव की वजह से BJP के पक्ष में जो गुलबंदी बनी है उस वजह से क्षेत्रीय दलों का भविष्य संकट में है। तो सबसे बड़ा सवाल कि जो क्षेत्रीय दल हैं, चाहे वो बंगाल में ममता का शासन हो, बिहार में तो BJP के साथ नीतीश कुमार हैं ही, और भी जिन राज्यों में क्षेत्रीय दलों का शासन है, ज़्यादा समय तक शायद नहीं टिक पाए। क्या होगा अंतिम स्वरूप चार राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद साफ हो जाएगा, क्योंकि चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में अगर BJP मजबूत बनकर उभरती है तो बाकी राज्यों में अपने सहयोगी दलों को ज़्यादा भाव नहीं देगी और जो सहयोगी दल हैं उनके पास कोई रास्ता नहीं बचेगा अलग होने के सिवाय। और ऐसे में BJP अपने बलबूते पर केंद्र के साथ साथ कई राज्यों में सरकार बनाने की कोशिश करेगी। तो इंदिरा गांधी के ज़माने में जो हालत थी CONGRESS की, उसी हालत में आज BJP है और BJP चाहती है कि एक पार्टी की सरकार पूरे देश में हो और काफ़ी हद तक BJP को इस मकसद में कामयाबी भी हासिल हुई है। और इस बार जो लोकसभा चुनाव में प्रचंड बहुमत मिला है उससे BJP का हौसला बुलंद है। तो क्षेत्रीय दलों को सावधान हो जाना चाहिए कि ज़माना बदल रहा है, लोग बदल रहे हैं, उनकी प्राथमिकता बदल रही है, उनकी सोच बदल रही है। अगर आप समय के साथ नहीं बदलेंगे तो आप मिट जाएंगे।
आपको ये खबर कैसी लगी? अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को खूब शेयर करिए दोस्तों के साथ। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है। हाँ, एक बात जरूर याद रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, तभी समय से सबसे पहले आप तक हमारी खबरें पहुंचेंगी। सहयोग समर्थन के लिए बहुत बहुत आभार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं साउथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. South Care app, solution at your finger tips.
यहाँ पड़ती है भविष्य की मजबूत नींव। हम मिलकर बनाते हैं बेहतर कल। गोपाल नारायण सिंह यूनिवर्सिटी, आपके बेहतर कल के लिए।